जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर वो एवरेज स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और ऐसे स्टूडेंट जो मान चुके हैं कि यार मेरा सिलेक्शन नहीं हो पा रहा, मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ फिर भी एक अच्छा आउटपुट जनरेट नहीं कर पा रहा हूँ, मेहनत करने के बाद भी मुझे सफलता नहीं मिल पा रही है, मेहनत करने के बाद भी मेरे नंबर बढ़ नहीं पा रहे हैं, तो हमें क्या करना चाहिए? क्या मैं डॉक्टर बनने लायक नहीं हूँ? ये सवाल ये आपके नहीं हैं, ये मेरे थे। जब मैं भी NEET का एस्पिरेंट हुआ करता था आज से सात आठ साल पहले, तो मेरे मन में भी यही सवाल आता था। जब जितना एग्ज़ाम नज़दीक आता है ना, तो हमारे मन में बहुत सारे सवाल चलते रहते हैं कि इस साल मेरा नहीं हुआ तो क्या हुआ, मैं बहुत ही एवरेज स्टूडेंट हूँ, मैं उन जैसे नहीं हूँ कि जो महज़ एक घंटे में तीन चार चैप्टर को ख़त्म कर पाते हैं। वो मैं उस स्टूडेंट के दायरे में नहीं आता हूँ जो कि पढ़ने के बाद काफ़ी लंबे समय तक रिटेन कर पाते हैं। मैं तो जल्दी ही भूल जाता हूँ, शायद मैं डॉक्टर नहीं बन पाऊँ बन पाऊँगा। तो मेरे मन में ऐसे विचार आते थे। And I crack the NEET with a decent rank, rank 52, and I got selected in my dream medical college, Maulana Azad medical college, and I pass out. जब मैं मैं कर सकता हूं तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं यार, आप भी कर सकते हैं। एक एवरेज स्टूडेंट की कहानी महज मैं पाँच से सात मिनट में बयां करूंगा, और इस वीडियो को अगर आपने लास्ट मिनट तक देख लिया तो हो सकता है कि आने वाले समय में आपके अंदर भी इतना बदलाव आ जाए कि आप भी मेरे जैसे और मेरे से भी बेहतर रैंक ला के और अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में जाके अपने मम्मी का अपना सपना पूरा कर सकें। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और लाइक एक ज़रूर बनता ही है। तो एक एवरेज स्टूडेंट के अंदर क्या-क्या खूबियाँ होनी चाहिए जिससे वो अपने घर से निकल के मेडिकल कॉलेज तक जा सके और अपना सपना पूरा कर सके, अपने मम्मी पापा का सपना पूरा कर सके और अपने नाम के आगे डॉक्टर लगा सके। तो पहला हैबिट रहता है दैट इज़ कॉल्ड कंसिस्टेंसी. आपको प्रॉपर कंसिस्टेंट वे में रोज़ पढ़ना चाहिए, चाहे आपका बर्थडे हो या तबीयत ख़राब हो। ठीक है, तबीयत ख़राब है तो इतनी एफिशिएंसी आपकी नहीं होती है क्योंकि हमारा इंसानी शरीर है, मशीन तो है नहीं, बट उस दिन भी थोड़ा बहुत पढ़ना चाहिए, मतलब हर दिन पढ़ना ज़रूरी है। That's a consistency is a key of success. और मैं लास्ट के महीने जब दो तीन महीने बच गए थे या तीस दिन बच गए थे, मैं रोज़ाना पढ़ता था। चाहे देखो ऊपर नीचे तो होता रहता है, किसी दिन बहुत अच्छा पढ़ाई हो जाती है, किसी दिन नहीं होती है, उसको हमें मतलब करना नहीं है, उसके बारे में सोचना नहीं है। हमें ये सोचना है कि हमें हर दिन को बेहतर बनाना है, आने वाला दिन और उससे भी बेहतर बने, आज से बेहतर बने। हमें हर दिन को बेहतर बनाने की सोच सोचना है, तब जाके हम अच्छा कर पाएंगे। तो आपको रेगुलर अपने स्टडी में रहना है, स्टडी रोज़ करनी है चाहे कुछ भी हो जाए। दूसरी हैबिट है that's the revision. The revision is very much important.
और जब मैं आपके जैसे स्टूडेंट हुआ करता था तो लोग तो कहते थे उस समय कि यार जब आप उठते हो तो फ्रेश माइंड से उठते हो तो आपको फिजिक्स करना चाहिए, फिजिकल केमिस्ट्री के क्वेश्चन लगाने चाहिए, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के नेम रिएक्शन पढ़ना चाहिए, क्योंकि उसके लिए बहुत ही फ्री माइंड चाहिए, साफ सुथरा माइंड चाहिए। बट मैं उनकी बातों को नहीं मानता था। मैं अपने दिन की शुरुआत रिवीजन से करता था, जो मैंने पिछले दिन पढ़ा था उसको रिवाइज करता था, तभी दिन की शुरुआत करता था। तो मेरी अगर सलाह माने तो आपकी भी दिन की शुरुआत रिवीजन से ही होनी चाहिए, क्योंकि रिवीजन में उतना पावर है कि जो आपको अपने घर से उठा के एक मेडिकल कॉलेज तक फेंक सकता है। रिवीजन अगर आपने नहीं किया तो जो आपने कल पढ़ा था वो पूरा वेस्ट हो जाएगा। तो कल को बेहतर बनाना है, कल वाले दिन को बेहतर बनाना है और आने वाले दिन को बेहतर बनाना है, तो रिवीजन का स्थान बहुत इंपॉर्टेंट है। Start your day with the revision. Revision is the key of success. Again, revision नहीं करेंगे तो आपका पढ़ना बेकार है। जो भी आप पढ़ रहे हैं उसको रिवाइज करिए। बार बार रिवीजन से ही लंबे समय तक स्टोर हो सकता है और एक एवरेज स्टूडेंट को रिवीजन का दामन कभी नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि यही चीज़ है जो हमें उन स्टूडेंट को बीट करने में मदद करेगा जो बहुत शार्प दिमाग के होते हैं, बहुत क्लेवर होते हैं, कम टाइम में ज़्यादा आउटपुट उनकी आती है। बट हम अगर रिवीजन करते रह गए तो उनको भी हरा सकते हैं हम। हमें उनको हरा के उनको रिप्लेस करके जाना है, तो रिवीजन का दामन बिल्कुल नहीं छोड़ना है। आपके दिल की शुरुआत रिवीजन से होनी चाहिए। रिवीजन करिए ज़्यादा से ज़्यादा, पाँच घंटा छः घंटा, तभी जाके आप कुछ कर पाएंगे। दूसरा, तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट हैबिट्स है, that is called importance of mock test. The mock test, the mock test is play a very vital role. अब जो जितने दिन बचे हुए हैं उस पर आप मॉक टेस्ट दीजिए, अच्छे क्वेश्चन को प्रैक्टिस करिए ताकि आपको पता चले कि किस क्वेश्चन को कैसे करना होता है, आपका दिमाग सेट हो जाएगा, है ना। और मैं आपको मॉक टेस्ट कराता हूँ हर दिन आठ बजे अनअकैडमी के ऊपर, जो एनसीईआरटी पे बेस्ड रहता है, फ्री रहता है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा टेलीग्राम है, उससे जुड़ जाइएगा ताकि आपको इस मॉक टेस्ट का लिंक मिल जाए और बेहतर कर सकें। तो मॉक टेस्ट करना ज़रूरी है। और एक अनअकैडमी ने बहुत कमाल का इनिशिएटिव भी किया है कि आप फ्री में मॉक टेस्ट दे सकते हैं, चाहे वो ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, ठीक है। तो और उसमें मैंने क्वेश्चन भी बनाए हैं, तो आपको उसका लिंक मैं दे देता हूँ, आप एनरोल कर लीजिएगा, फ्री में मतलब है। और आसपास अगर आपके अनअकैडमी का कोई भी सेंटर है तो वहाँ जाके टेस्ट दे दीजिएगा ओ एम आर शीट के ऊपर, ताकि आप अच्छा अपने आप को आकलन कर सकें कि हम कहाँ पे लाई करते हैं, हमें किस हिसाब से और मेहनत करने की ज़रूरत है। और खाली मॉक टेस्ट देने से नहीं होता है, आपको उसका प्रॉपर आकलन करना पड़ेगा, उसको एनालिसिस करना पड़ेगा। अगर बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो बहुत पेरिफेरी में रहते हैं, है ना, तो आप घर पे ही दो से पाँच टेस्ट दीजिए, एक O M R sheet download कर लीजिए और पेपर दीजिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का, और उसको आकलन करिए कि मेरा कितना सही हुआ है, कितना गलत हुआ है। जैसे मैं रहता था तो उस समय इतना डाइवर्स नहीं था, तो मैं खुद घर पे करता था, और आप बिलीव नहीं करेंगे, आपको लगेगा कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, बट मैं रियली ट्रस्ट मी, मैं इस पढ़ाई के सेक्टर में हूँ, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। मैंने दस, दस पेपर सॉल्व किए थे, V M C, AIIMS, F M C, ऐसे बहुत सारे पेपर को मैंने सॉल्व किए थे। जब मैं मैंने पेपर दिया उस समय तो मुझे लगा ही नहीं कि यार मैं मतलब आ, आ, मुझे दूसरे क्वेश्चन कोई नए नए क्वेश्चन मिल रहे हैं। तो this is a importance importance है बहुत। तो दो से पाँच अपना पैक रखिए, कोई भी Class मत अटेंड करिए, उसमें पेपर आपको देना है, उस पेपर का आंकलन करना है, एनालिसिस करना है और देखना है कि मुझे गलती कहाँ हुई है, उस गलती को सुधारना है ताकि वो वो गलती हम दोबारा ना करें। खाली टेस्ट देना इंपॉर्टेंट नहीं है, एनालिसिस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। And last but not a least but is called self belief. Believe जब तक नहीं करेंगे कि मेरा सिलेक्शन इस साल होगा आ, होगा तब तक आपका कुछ नहीं होगा। मतलब आपको बिलीव करना पड़ेगा कि यस मेरा सिलेक्शन इसी साल होगा और इसी साल होगा। ये बिलीव सिस्टम जो होता है हमारे ब्रेन से बहुत सारे हार्मोन को प्रोड्यूस करता है, जिससे हमें और कुछ अच्छा करने का जुनून रहता है और हम मोटिवेट रहते हैं। तो हमें हर दिन हम हमारे दिमाग में ये थॉट्स हमेशा आने चाहिए कि इस साल मेरा सिलेक्शन होने वाला है, इस साल मैं NEET को क्रैक कर दूंगा, इस साल मेरा सिलेक्शन होने वाला है। ये आप अपने आप से इस थॉट्स को घुमाइए अपने ब्रेन के अंदर ताकि आपका सिलेक्शन इस बार हो सके। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक बनता ही है और मुझे कमेंट करके करिए कि इस पांचों हैबिट्स में आपके पास कौन सी हैबिट्स है और कौन से हैबिट्स को आप अभी फॉलो कर रहे हैं। Thank you so much. नए हैं इस चैनल में तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.